तो आज मैं बना रही हूँ आपके लिए सिर्फ़ और सिर्फ चार चीज़ों से बनने वाली suji cake की रेसिपी, जो कि बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और मॉइस्ट बनेगी। डायरेक्टली सॉस पैन में बनाएंगे, जो कि हर किसी के लिए बनाना बहुत ज़्यादा आसान होगा। ना इसमें तेल, घी, बटर, दही, सोडा, इनो कुछ भी नहीं यूज़ करेंगे, फिर भी केक बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट, स्पॉन्जी और मॉइस्ट बनेगी। कोई नहीं बोलेगा कि इसे हमने सिर्फ़ और सिर्फ सूजी से बनाया है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो केक अच्छा बने इसके लिए मेजरमेंट लेना बहुत ज़रूरी है। तो आज मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ अगारो का ये 18 पीस यूटेंसिल सेट। तो इससे हम डालेंगे वन थर्ड कप चीनी और एक टेबल स्पून। अगर आप थोड़ा ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हैं तो आप यहाँ पर हाफ कप चीनी का इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर इसमें डाल देंगे एक कप गर्म दूध और इसे तब तक के लिए मिक्स करेंगे जब तक कि चीनी अच्छे से मेल्ट ना हो जाए। अगर आप यहाँ पर पाउडर शुगर यूज़ करना चाहते हैं तो फिर आपको ये प्रोसेस करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप चीनी में डायरेक्टली गर्म दूध ऐड कर सकते हैं। फिर अब हम यहाँ पर डालेंगे एक कप बारीक सूजी। तो ये जो सूजी है वो चिरोटी रवा है। अगर आपके पास इस तरह से बारीक सूजी ना हो तो आप इसे एक बार मिक्सर ग्राइंडर में फाइन ग्राइंड कर लें, फिर आप इसे दूध में ऐड करें। तो मेरे पास ये फाइन थी तो मैंने इसे डायरेक्टली दूध में ऐड कर दिया। दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे, दो तीन मिनट तक के लिए करना है और इसे 20 मिनट तक के लिए तकरीबन ढक के रख देना है ताकि जो सूजी है वो अच्छे से दूध को एब्जॉर्ब कर ले और ये थोड़ी सी फूल जाए और इसमें से ग्लूटन जनरेट हो जाए, थोड़ी सी चिपचिपी सी। इसी से केक जो है हमारा एकदम भुसभुसा सा नहीं बनेगा और वो स्पॉन्जी रहेगा। ढक करके रख देंगे 20 मिनट तक के लिए। फिर मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ इको बैग, जो कि 100% इको फ्रेंडली है और नॉन स्टिकी और रीयूजेबल भी है। तो इससे आज हम सॉस पैन को लाइन अप करेंगे। तो मैं आज यहाँ यूज़ कर रही हूँ नॉन स्टिक सॉस पैन। आप चाहें तो इस तरह की स्टील की भी सॉस पैन यूज़ कर सकते हैं। चूँकि मेरे पास इसका प्रॉपर ढक्कन नहीं है तो इसीलिए मैं आज यहाँ यूज़ कर रही हूँ नॉन स्टिक वाला। आप ध्यान रखें, अगर आपके पास प्रॉपर ढक्कन हो तभी आप उसे यूज़ करें, नहीं तो जो स्टीम है वो चारों साइड से बाहर निकल जाएगी, फिर आपका केक अच्छे से बेक नहीं होगा। 20 मिनट बाद हम वापस से बैटर को चेक करेंगे तो जो सूजी वो अच्छे से दूध को एब्जॉर्ब कर लिया है। तो इसमें हम वापस से एक दो टेबलस्पून दूध डालेंगे, क्योंकि मुझे यहाँ पर ये बैटर थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है। बहुत ज़्यादा दूध नहीं डालना है क्योंकि जो सूजी का बैटर होता है वो थोड़ा सा गाढ़ा ही रहता है, एकदम रनी सा नहीं रहता है मैदे की बैटर की तरह।
फिर हम इसमें डाल देंगे वन बाय फोर टी स्पून हरी इलायची का पाउडर। इसमें हरी इलायची का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आप यहाँ चाहें तो अपनी मनपसंद की कोई भी एसेंस यूज़ कर सकते हैं। फिर इसमें डालेंगे वन टीस्पून बेकिंग पाउडर, क्योंकि हम इसमें सोडा इनो नहीं यूज़ करें तो बेकिंग पाउडर डालना ज़रूरी है। वन टीस्पून डालेंगे, फिर उसमें डाल देंगे वन टीस्पून जितना दूध बेकिंग पाउडर के ऊपर, ताकि जो पाउडर है वो अच्छे से थोड़ा सा फूल जाए। वापस से सारी चीज़ों को एक बार मिक्स करेंगे ताकि बैटर अच्छे से फ्लफ़ी हो जाए। ट्रांसफ़र कर लेंगे इसे हम सॉस पैन में। आप इसके ऊपर ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं, कोई भी चोको चिप्स ऐड कर सकते हैं, जो आपको पसंद हो, या फिर आप इसे ऐसे ही प्लेन बना सकते हैं। तो मैं यहाँ ऊपर में यू डाल रही हूँ थोड़े से कटे हुए बादाम और पिस्ता। आप चाहें तो टूटी फ्रूटी भी डाल सकते हैं, वो भी इस केक में बहुत ही अच्छा लगता है। और इसे अब हम बेक करेंगे, मतलब कुक करेंगे तवे के ऊपर एकदम लो फ्लेम पे। आपकी केक बिल्कुल भी नहीं जलेगी। बहुत लोग बोलते हैं कि हमारा केक नीचे से जल गया, क्योंकि वो डायरेक्टली पैन, मतलब जो पैन है वो गैस के ऊपर रख देते हैं, जिससे कि ये जल जाता है। मैं आपको पूरा प्रोसेस दिखा रही हूँ। देखिए केक कैसे फूल गया है एकदम से। पैंतीस मिनट बाद मैंने यहाँ पर इसे चेक किया है। टुक सॉरी टूथपिक एकदम अच्छे से क्लीन नहीं कर रहे और एकदम अच्छे से बेक हो चुका है। तुरंत ही हम इसे जो पैन है उसे डिमोल्ड कर देंगे। अगर आप इसमें छोड़ देंगे तो जो केक है नीचे से ज़्यादा लाल हो सकता है। इको बेक हटाएंगे, आप देख सकते हैं केक में कितना प्यारा कलर आया है, बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में। पूरी तरह से ठंडा करेंगे फिर ही आप इसे ऊपर से काटें। तो मैं यहाँ पर ऊपर में थोड़े से ड्राई फ्रूट डाल दे रही हूँ क्योंकि देखने में अच्छा लगेगा। आपको मैं केक को कट करके दिखा रही हूँ, ये आप देख सकते हैं कितना कितना ज़्यादा सॉफ्ट है, मॉइस्ट है। ये बिल्कुल भी भुरभुरी सी नहीं है और लग ही नहीं रहा है कि हमने इसमें तेल, बटर, अंडा या फिर दही का यूज़ नहीं किया है। बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है, मॉइस्ट है। सिर्फ चार चीज़ों से बनाया है। बहुत ही ज़्यादा आसान रेसिपी, आप एक बार इसे घर में ज़रूर ट्राई करें। वीडियो पसंद आए तो इसे प्लीज़ प्लीज़ लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं इसी तरह के आसान और मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।